हेलो फ्रेंड्स, गैस करिए कि मैं आज क्या बना रही हूँ। तो चलिए बनाना भी स्टार्ट करते हैं, साथ में आपके बातें भी करते रहेंगे। तो एक पैन रखा है और इसमें मैं एक चम्मच घी डाल रही हूँ। और जैसे ही घी मेल्ट होगा फिर हम इसमें डालेंगे थोड़े से करी लीव्स। तो आप गैस करिए कि मैं क्या बना रही हूँ। ये एक ठंडी रेसिपी है, मतलब ठंडा रेसिपी खाया जाता है इसको, और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। गर्मियों में स्पेशली बहुत अच्छी होती है ये खानी, और फटाफट से हमारी बन भी जाती है। थोड़े से देखिए मैंने मस्टर्ड सीड्स डाले हैं और एक लाल मिर्च को मैंने थोड़ा सा तोड़ के डाल दिया है। जैसे ही चटक जाएंगे ना तो मैं इसमें एक चम्मच उड़द की दाल डालूंगी। एक क्रंच, एक बाइट देती है हमें उड़द की दाल, तो इससे फ्लेवर जो है और अच्छे हो जाते हैं और टेस्टी हो जाते हैं। तो देखिए हमारा साथ साथ तड़का बनके तैयार हो चुका है। बस अब इसे ना हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि तड़का ठंडा यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब यहाँ बनाते हैं। तो अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक बाउल में दो से तीन बड़े चम्मच दही के। तो आप समझ ही गए होंगे मैं क्या बना रही हूँ। तो इस रेसिपी के लिए हम है ना बॉयल्ड राइस का यूज़ करते हैं, जो अच्छे से मैश करे हुए हों थोड़े से। और अगर आपके पास रात के बचे हुए हैं या तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर दही ले लिए मैंने, अच्छे से स्मूथ कर लिए। साथ में एक बाउल में इसमें राइस का यूज़ करूँगी, बॉयल्ड राइस। तो इन्हें थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और साथ में ही कुछ कटी हुई हम वेजिटेबल यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पे कुकुम्बर खीरा ले रही हूँ एक कटोरी, इसको भी मिक्स कर लेंगे। एक अच्छी सी बाइट आती है खाने में, टेस्ट बढ़ जाता है। और थोड़ी सी कैरेट, कैरेट ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ में ही जिंजर डालेंगे बारीक चॉप करी हुई, एक ग्रीन चिली चॉप करी हुई। साथ में थोड़े से डालेंगे हम हरे धनिए की पत्तियाँ। तो ये सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब ये हमारा अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा तो हमारा इसमें तड़का जाएगा, जो हमने ठंडा करने के लिए पहले से ही रख के रखा है। तो इसमें हम गरम तड़का नहीं डालते हैं, ठंडा तड़का डालते हैं। कर्ड राइस हमारे बहुत टेस्टी लगते हैं, आप भी एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। ऊपर से अच्छे से तड़का डालें, फिर इसे अच्छे से मिक्स करें। और अभी जाइए कहीं नहीं, अभी आप पूरी रेसिपी को देखिएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। ये पेट के डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है कर्ड राइस, एक south indian डिश है। और इसे ठंडा करके आप चाहें तो इसे फ्रिज में थोड़ी देर रख सकते हैं, ठंडा करके खाइए, नहीं तो रूम टेम्परेचर पे आप इसे खाइए। तो तड़का देखिए पूरा तरीके से मैंने इसे डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अभी मैंने यहाँ पे नमक नहीं डाला है, नमक हम बिल्कुल लास्ट में डालते हैं। तो थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स और डालेंगे, साथ में हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि नमक हम बिल्कुल लास्ट में डालें। और इसे अच्छे से मिक्स करें और इसे एक बाउल में सर्व करें खाने के लिए फटाफट से। और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.